जय श्री कृष्णा। स्वागत है आपका सारथी त्रिशला के साथ। कैसे हैं आप लोग, कैसे हैं घर में सब, जरूर बताइएगा। आज मैं आपको पानी का एक ऐसा उपाय बताने आई हूँ जिसे करने मात्र से आपके जीवन में बहुत बड़े-बड़े परिवर्तन हो जाएंगे, इच्छाएं पूर्ण होंगी और आपको आपका प्यार जरूर मिल जाएगा। मैं क्यों बार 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 आपके सामने प्यार को लेकर, इच्छाओं को लेकर, इच्छा पूर्ति को लेकर, मनोकामना सिद्धि को लेकर वीडियोस बनाकर लाती हूँ। हर एक इंसान के अंदर ना एक ऊर्जा होती है, एक पावर होती है, जिसको पाकर वो अपने अंदर हमेशा प्रफुल्लित रहता है, जिसकी वजह से वो अपने आप को समझाता रहता है, ताकत देता रहता है कि अब कुछ अच्छा हो जाएगा, अब कुछ बहुत बेहतर दिन आएंगे, अब ये बिगड़ गया तो क्या, अगला स्टेप और अच्छा हो जाएगा। ये आपके अंदर की ऊर्जा है, आपके अंदर बैठा हुआ आपका वो आत्मविश्वास है जो आपको सही कार्य करने के लिए प्रेरित करता रहता है। और इस ऊर्जा को, इस आत्मविश्वास को बढ़ाने के लिए इंसान को किस चार्जर की ज़रूरत होती है? अपनी मनोकामना को सिद्ध करने वाली। आपने मन के अंदर चाहे छोटी भी एक मनोकामना सोची, कोई भी इच्छा है, आपने सोचा मेरी ये डिज़ायर पूरी हो जाए, आपको अगर लगता है ना कि हाँ ये पूरी हो सकती है, इसके पूरे होने के चांसेस हैं, तो आपने कभी नोट किया है आपकी वो ऊर्जा अपने आप ही चार्ज होने लगती है और आप उसी तरीके से काम करने लगते हो और ज़्यादा आप उसके लिए अपने आप को ऊर्जावान बना लेते हो। समय नहीं देखते हो, सुबह है, रात है, दिन है, आंधी है, तूफान है, आप बस अपने काम को, अपने लक्ष्य को पाने के लिए पीछे लग जाते हो। जिन लोगों को यही नहीं पता कि उनकी ज़िंदगी के अंदर ये ऊर्जा वो छुपा कर बैठे हैं, अपने अंदर छुपा कर बैठे हैं, और अगर उसको जागृत कर लेते हैं तो आपके अंदर दबी हुई आपकी ये ऊर्जा आपके सारे काम बना देती है। आपको सिर्फ एक लाइट दिखनी चाहिए, आपको पता लगना चाहिए कि मेरे ये करने से ना मेरी ये चीज़ पूरी हो जाएगी, मैं ऐसा करूँगा मुझे मेरा प्यार मिल जाएगा। फिर कर्म तो आप कर ही लेंगे, इतना विश्वास मुझे आप पर है। ईश्वर ने आपको बनाकर भेजा है तो कर्म करने से तो आप पीछे नहीं हटेंगे। बस कमी कहाँ है? ऊर्जा की। जो हमारे ये नौ ग्रह मिलकर कभी बढ़ाते हैं, कभी घटाते हैं और कभी-कभी समाप्त कर देते हैं। समाप्ति वाली कंडीशन पर क्या होता है, लोग डिप्रेस हो जाते हैं, डिप्रेशन में चले जाते हैं, लोगों के अंदर बिल्कुल भी आत्मविश्वास नहीं रह जाता, और वो अपनी ज़िंदगी को ही गवा बैठते हैं, उसका मूल्य ही नहीं समझ पाते। मैं बार बार इन वीडियोस के द्वारा आपके अंदर की उस ऊर्जा को जागृत करने की कोशिश करती रहती हूँ, ताकि आपकी वो ऊर्जा जब भी आपके साथ जागृत होकर काम करेगी तो आप अपने लक्ष्य को पा ही लोगे। आप जो चाहते हो वो आपको प्राप्त हो ही जाएगा। चलिए, तो आज फिर एक और प्रयास आपकी इस ऊर्जा को जागृत करने का, लेकिन इससे पहले ये जानने का कि मैं कौन हूँ। मैं आपके एस्ट्रोलॉजर हूँ, वास्तुशास्त्री हूँ, चेहरा भी पढ़ती हूँ, आवाज़ भी पढ़ती हूँ और हाथों की लकीरें भी पढ़ लेती हूँ। चूँकि आपकी सारथी हूँ, इसीलिए आपको जीवन का सार देने चली आती हूँ। जब बात करती हूँ पानी की तो बात करती हूँ चंद्रमा की। जब बात करती हूँ पानी के टोटके या पानी के किसी भी महा उपाय की, तो उस समय आपके चंद्रमा को बलवान करने का प्रयास करती हूँ, क्योंकि पानी सबसे आसान तरीका है आपके चंद्रमा को मजबूत करने का। तभी तो कहते हैं कि जिन लोगों का चंद्रमा अच्छा नहीं होता, ऐसे लोग पानी का बहुत वेस्ट करते हैं। जिन लोगों का चंद्रमा अच्छा नहीं होता, ऐसे लोग पानी को बेवजह गंदा बहुत करते हैं। नदी, किसी पवित्र जगह पे गए, वहीं खड़े होकर शैम्पू कर रहे हैं, वहीं खड़े होकर कंडीशनर कर रहे हैं। अरे भाई, आप अपने घर में भी कर सकते हैं ये सारे काम। किसी पवित्र जगह पर आकर पवित्र नदियों में केमिकल क्यों मिला रहे हैं आप? गंगा जी में गए हैं अपने पापों को धोने और वहां पर आप उनमें केमिकल मिला रहे हैं। ये आपकी गलती नहीं, ये आपके गंदे और आपके कहीं ना कहीं बुरे चंद्रमा की निशानियां हैं। पानी जो हर वक्त वेस्ट करते हैं, इतना सा पीना है पर भर के पूरी बोतल रखेंगे। इतना सा पानी आपको चाहिए तो इतना सा लीजिए, और प्यास लगी है थोड़ा सा ज़्यादा ले लीजिए, लेकिन पानी को बर्बाद मत करिए, वेस्ट मत करिए। ये खराब चंद्रमा की निशानियां होती हैं। जिनका चंद्रमा अच्छा नहीं होता, ऐसे लोग हमेशा अपने मन से दुखी रहते हैं। ऐसे लोग बहुत दूर दूर तक की सोच लेते हैं। ऐसे लोगों को प्यार पाने में बहुत दिक्कत आती है। ऐसे लोगों के साथ उनका प्यार लंबे समय तक नहीं चल पाता। ऐसे लोग अपने लव रिलेशनशिप में बहुत परेशान होते हैं। अब एक बहुत ज़रूरी बात, पानी केवल आपके इमोशंस को कंट्रोल नहीं करता, पानी आपके जीवन में चंद्रमा को मजबूत करता है। चंद्रमा जब भी मजबूत होंगे, आपके कार्य क्षेत्र को बढ़ा देंगे, आपके काम को फैला देंगे।
जिन लोगों को ऐसा लगता है कि अचानक चलता चलता उनका काम बंद हो गया, उन्हें अपने कार्य स्थल पर बैठने से पहले थोड़े से जल के अंदर गंगा जल डालकर छिड़काव ज़रूर करना चाहिए। ऐसे लोगों को अपने काउंटर पर या अब जहाँ पर भी वो बैठे हैं वहाँ पर पानी का एक छोटा सा फाउंटेन, बहता हुआ पानी ज़रूर रख लेना चाहिए। हम तो आज 2022 में जी रहे हैं साहब, इतनी आसानी से हमें इतने फैंसी फैंसी आइटम्स मिल जाते हैं जो हमारे ग्रह नक्षत्रों को हमारे अनुसार सही कर देते हैं और लोगों को पता भी नहीं चलता। ये फाउंटेन छोटा सा रखने मात्र से आप देखिएगा आपके जीवन में कितना करामात हो जाती है। बस इसमें एक छोटा सा आपको काम करना है, आपको प्रत्येक सोमवार के दिन इसमें थोड़ा सा सेंधा नमक डाल देना है और उस पानी को चलते रहने दीजिए। अगर वो पानी कम होने लगता है तो और पानी डाल लीजिए। जिन लोगों को अपने काम को फैलाने में दिक्कत आ रही है, बहुत लोग मुझसे पूछते हैं हम ऑनलाइन काम कर रहे हैं, हमारा काम नहीं फैलता, हमारे फॉलोअर्स नहीं बढ़ रहे हैं, हमारे सब्सक्राइबर्स नहीं बढ़ रहे, हमारे पास लोगों की क्वेरीज नहीं आ रही हैं, हमारे पास कस्टमर नहीं आ रहे हैं, हम ऑनलाइन इतना पैसा लगा रहे हैं पर हमें रिटर्न नहीं आ रहा। अगर आपको भी ये दिक्कत है ना, तो आपको सोमवार के दिन थोड़ा सा काला नमक पानी में डाल देना चाहिए और अपने सिर से सात बार एंटी क्लॉकवाइज घुमाकर आपको उस जल को ले जाकर किसी गंदी जगह पर डाल देना चाहिए। गंदी जगह जहाँ पर कूड़ा वगैरह होता है या वेस्ट सामान हम लोग इकट्ठा करके रखते हैं, वहाँ पे डाल देना चाहिए। जिन लोगों को नज़र बहुत ज़्यादा लगती है उन्हें अपने घर में शनिवार के दिन पानी के कांच के गिलास के अंदर एक साबुत नींबू डाल के रख देना चाहिए। नींबू जैसे ही खराब होने लगे उसे फेंक दीजिए और वापस से नया नींबू रख लीजिए। देखिएगा आपके ऊपर से नज़र, टोटका, तंत्र मंत्र कैसे ख़त्म होने लगेगा। जिन लोगों के घर में हमेशा किसी ना किसी वजह से ग्रह कलेश बने रहते हैं, ऐसे लोगों को अपने घर के अंदर पानी में कपूर डालकर धुलाई करनी चाहिए। पोछा नहीं चाहिए मुझे, धुलाई चाहिए। अच्छा खासा पानी फैलाइए अपने घर के अंदर और फिर उसे आप झाड़ू से बाहर निकालिए। देखिएगा आपके घर से ग्रह कलेश कैसे गायब हो जाते हैं। जिन लोगों को अपने से लोगों के साथ संबंध बनाने में बड़ी प्रॉब्लम होती है, वो बहुत कोशिश करते हैं लेकिन उनके संबंध अच्छे नहीं बन पाते। काम के सिलसिले में दस लोगों से मिलते हैं लेकिन लोग उनसे इम्प्रेस ही नहीं होते।
बहुत सारे लोगों के पास जाते हैं अपने बारे में या अपनी क्रिएटिविटी के बारे में या अपने टैलेंट के बारे में बताते हैं, पर लोग उन्हें सुनना ही पसंद नहीं करते, दोस्त नहीं बन पाते, रिश्तेदार उनसे अच्छे से बात नहीं करते। तो ऐसे लोगों को सोमवार के दिन अपने हाथ से पानी ज़रूर लोगों को पिलाना चाहिए। आजकल तो और सुविधा हो गई है साहब, आपके पास छोटी-छोटी ढाई सौ एम एल की बोतलें आती हैं, लीजिए और आप बांट दीजिए। अगर आप ये सारे कार्य करते हैं तो देखिएगा आपके जीवन में इससे कैसे बदलाव आते हैं। हम कुछ भी नेक करते हैं ना तो वो कार्य हमारा ईश्वर के पास पहुंचता है और ईश्वर के पास पहुंचा हुआ कार्य कहीं ना कहीं आपको आशीर्वाद स्वरूप ज़रूर प्राप्त होता है। इसलिए मैं आपको जो भी उपाय बताती हूँ वो करा ज़रूर करिए। क्या पता कब, किस वक्त और किस मोड़ पर नारायण आपको मिल जाए और उनके आशीर्वाद से आपका वो काम बन जाए जो आपने आज तक सोचा भी ना हो। तो चलिए मेरी जान, आज पानी के ग्लास को सिर्फ हाथ में लेने मात्र से आपका कैसे काम बनेगा ये मैं आज आपको बताती हूँ। प्यार आपसे दूर चला गया है, ब्लॉक कर दिया है, बात नहीं करता, किसी और के साथ हो गया है या आपके साथ रहता रहता किसी और को भी डेट कर रहा है, लड़का हो या लड़की, कोई भी ये काम करिए, आदमी हो या औरत, शादीशुदा हो या अविवाहित, आज का ये उपाय हर किसी के लिए है। या हो आपकी कोई ऐसी मनोकामना, ऐसी कोई इच्छा जो बहुत सालों से पूरी नहीं हो पा रही है, तो पानी का ये एक गिलास आज आपकी हर काम को बनाने का कार्य करेगा। क्या करना है आपको, पानी का एक ग्लास ले लीजिए, इसके अंदर कुछ बूंद गंगा जल की डाल दीजिए, इसकी पवित्रता, इसकी वॉल्यूम, इसकी प्योरिटी बढ़ जाएगी। और जब इसकी प्योरिटी, इसका वॉल्यूम बढ़ जाएगा तो कहीं ना कहीं ये चीज़ आपके लिए और ज़्यादा शक्तिशाली हो जाएगी और ज़्यादा कारगर हो जाएगी। अगर आप तुलसी का एक पत्र डाल देंगे तो और ज़्यादा फायदा हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, आपको अपने उल्टे हाथ के अंदर इस ग्लास को पकड़ लेना है। अपनी मनोकामना आपको 21 बार बोल देनी है और आपको अपने बॉडी के राइट साइड में इसका छिड़काव कर देना है। कैसे करेंगे, आपने लेफ्ट साइड में आपने पानी पकड़ा, इसके अंदर आपने हाथ डाला, आपने 21 बार अपनी मनोकामना बोल दी। प्यार को वापस बुलाना है, उसे अपना बनाना है, उसके मन में अपना अट्रैक्शन जगाना है, या कोई जॉब पानी है, विदेश जाना, व्हाटएवर जो भी आप चाहते हैं, 21 बार आप पानी के अंदर अपना हाथ डालकर उस मनोकामना को बोल देंगे और उसके बाद आप अपने हाथ को निकालकर अपने राइट साइड पर उसका छिड़काव कर लेंगे ऊपर से लेकर नीचे तक करिए, और चाहिए और पानी ले लीजिए और पूरे शरीर पर आप छिड़काव कर लीजिए। ग्यारह बार इस क्रिया को करिए। ग्यारह बार मतलब आपको हर बार इक्कीस बार अपनी मनोकामना बोलनी है, फिर छिड़काव करना है, फिर इक्कीस बार अपनी मनोकामना बोलनी है, फिर छिड़काव करना है। करके देखिए मेरी जान, आपकी ऐसी चीज़ें सिद्ध हो जाएंगी जो आपने कभी सोचा नहीं होगा। वो ऊर्जा आपके अंदर की वो लाइट जल जाएगी, वो चार्ज हो जाएगी जो आज तक आपने कभी करी नहीं है, जिसकी वजह से आपकी इच्छाएं पूर्ण नहीं हुई हैं। ज़रूर करिएगा ये कार्य और इससे आपके जीवन में जो भी परिवर्तन आए मुझे ज़रूर बताइएगा। बाकी आपकी कुंडली में अगर कोई दोष है तो दिए गए नंबर पे कॉल करिए, व्हाट्सअप करिए, मैसेज करिए, अपनी कुंडली का विश्लेषण कराकर अपनी समस्या का समाधान पाइए। मैं फिर आती हूँ कुछ नया, कुछ अलग, कुछ अद्भुत लेकर। तब तक के लिए मुस्कुराते रहिएगा, रिश्तों में मजबूती बना के रखिएगा, अपने साथी के साथ यूं जुड़े रहिएगा, प्यार देते रहिएगा, प्यार लेते रहिएगा, ख्याल रखिएगा अपना और उनका जिनसे आप प्यार करते हैं। मैं जल्द आपसे मिलने आऊंगी, तब तक के लिए राधे कृष्णा।
सारथी मां त्रिशला ज्योतिष के क्षेत्र में विश्वविख्यात नाम है। ज्योतिष शास्त्र में पीएचडी मां त्रिशला पिछले 22 वर्षों से ज्योतिष की सभी परंपरागत विधाओं के साथ-साथ अनेक दुर्लभ गुण विधाओं जैसे परछाई एवं नब्ज के अध्ययन से अपनी सटीक भविष्यवाणी और पूर्वानुमान के लिए विख्यात हैं। अपने उपायों द्वारा लाखों लोगों का जीवन संवार चुकी मां त्रिशला लगातार 2016 से ज्योतिष विभूषण अवार्ड प्राप्त कर रही हैं। साल 2018 में उन्हें उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने ज्योतिष विभूषण अवार्ड से सम्मानित किया था और साल 2016 में उन्हें राजस्थान में बेस्ट एस्ट्रोलॉजर के अवार्ड से नवाजा जा चुका है।